Welcome to English Baba channel. Class 11th English का 2024-25 का जो लेटेस्ट sycbse ने जारी किया है वो देखेंगे हम। तो गाइस सबसे पहले हम बात करेंगे आपके रीडिंग स्किल्स की। रीडिंग स्किल्स आपका टोटल 18 मार्क्स का है, जिसमें एक तो आ रहा है आपका अनसीन पैसेज और एक आ रहा है आपका केस बेस्ड फैक्चुअल पैसेज, ठीक है। और इसमें एक चीज और आपकी आएगी, वो है आपकी नोट मेकिंग। नोट मेकिंग में आपको नोट मेकिंग करनी होती है और उसके बाद उसकी समरी लिखनी होती है। Got it? अब हम बात करेंगे आपके राइटिंग स्किल्स की। आपका जो राइटिंग स्किल्स है वो है 23 मार्क्स का। इसमें राइटिंग स्किल्स और ग्रामर स्किल्स मिक्स्ड है। तो ग्रामर में तो आपका आएगा क्वेश्चंस ऑन गैप फिलिंग, और गैप फिलिंग में जो क्वेश्चन होंगे वो होंगे बेस्ड टेंसेस पे और क्लॉजेस पे, और क्वेश्चन जो आएंगे वो रीऑर्डरिंग और ट्रांसफॉर्मेशन के बेस पे बेस होंगे। आपको टोटल 8 क्वेश्चंस दिए होंगे, 8 में से आपको 7 क्वेश्चंस करने होंगे। और ये तो रही ग्रामर की बात। और राइटिंग सेक्शन में आपका आ रहा है शॉर्ट राइटिंग टास्क में एडवर्टीजमेंट है 3 नंबर का, पोस्टर राइटिंग है आपका 3 नंबर का, स्पीच राइटिंग है आपकी 5 नंबर की, डिबेट राइटिंग है, ठीक है, आपकी 5 मार्क्स की। अब हम बात करेंगे चिल्ड्रन आपका लिटरेचर की, जो कि है 31 मार्क्स का। तो लिटरेचर में आपके कौन-कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं? आपके यहाँ 2 बुक हैं, एक बुक है हॉर्नबिल और एक बुक है स्नैपशॉट्स। तो हॉर्नबिल बुक में आपकी पोयम भी है और चैप्टर्स भी हैं। ये आ रहा है आपका the portrait of a lady से लेके फादर टू सन, ठीक है। यहाँ पे आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये है आपके हॉर्नबिल वाले चैप्टर्स और पोएम्स, यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले लेना। अब अगर बात करूं स्नैपशॉट्स की, स्नैपशॉट वाली बुक में आपके ये वाले चैप्टर्स आ रहे हैं, the summer of the beautiful white horse, the address, mother's day, birth और the tale of the melon story. ये सारे चैप्टर, सारा सिलेबस, सबके क्वेश्चन आंसर आपको English Baba चैनल पे मिल जाएंगे। मैं एंड स्क्रीन में भी डाल रहा हूं और मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल रहा हूं, वहां चेक कर लीजिएगा।